गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आरोह में कक्षा ग्यारहवीं के पाठ्य पुस्तक का गद्य अंश पढ़ेंगे और गद्य अंश में हम सबसे पहले नमक का दरोगा पढ़ेंगे, जो मुंशी प्रेमचंद के द्वारा लिखित कहानी है, सुप्रसिद्ध कहानी है। सबसे पहले हम प्रेमचंद की जीवनी के बारे में जान लेते हैं। प्रेमचंद प्रेमचंद का मूल नाम धनपत राय, सन उन्नीस सौ, सॉरी, सन 1880 में लम्ही गाँव उत्तर प्रदेश में इनकी प्रमुख रचनाएँ थीं। सेवा स, सेवा सदन, प्रेमाश्रम, रंगभूमि, निर्मला, कायाकल्प, गबन, कर्मभूमि, गोदान, ये उनके उपन्यास थे। सोजे वतन, मानसरोवर, आठ खंड में गुप्त धन, ये कहानी संग्रह है। करबला, संग्राम, प्रेम की देवी, ये उनके नाटक है। कुछ विचार और विधि प्रसंग भी निबंध है। इनका इनकी मृत्यु जो हुई वो सन 1936 में। ये इनका छोटे से अंश में मैंने जीवन परिचय दिया। ऐसे प्रेमचंद के बारे में कहा जाए तो ये साहित्य जगत में अगर शिखर पुरुष के नाम से जाने जाते हैं तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि वास्तव में इन्होंने जो गद्य खंड लिखा है <coughs> या इन्होंने <coughs> जो भी काव्य संरचनाएँ रचनाएँ की हैं वो अपने आप में अनोखी है, जिसका कोई मूल्य नहीं है। चलिए अब मूल कहानी के ऊपर आते हैं, जिसको हम नमक का दरोगा। नमक का दरोगा क्या मैं एक छोटा सा अंश आपके सामने पढ़ रही हूँ। जब नमक का एक आ, जब नमक आ, का एक नया विभाग बना और ईश्वर प्रदत्त वस्तु के व्यवहार करने का निषेध हो गया तो लोग चोरी छिपे इसका व्यापार करने अनेक प्रकार के छल प्रपंचों का सूत्रपात हुआ। कोई घूस लेकर का काम निकालता तो कोई चालाकी से अधिकारियों से पौ बारह बारह थे तो पट सूत्रपात हुआ। घूस से काम निकालते, चालाकी से अधिकारियों से पौ बारह थे, पटवारियों का सर्वसम्मतित पद छोड़ छाड़ के लोग इसका विभाग की बारकंदाजी करने करते थे। इससे इसके दरोगा पद के लिए तो वकील का भी लालसता था। ये यह वह समय था जब अंग्रेजी शिक्षा दीक्षा शिक्षा और ईसाई मत का लोग एक ही वस्तु समझते थे। चलिए अब इस कहानी का मैं मूल सार आपको समझाती हूँ। अगर हम इस कहानी को वस्तु स्थिति पढ़ते तो बहुत बड़ा लंबा है। मैं आपको एक सारांश के रूप में इसकी व्याख्या प्रस्तुत कर रही हूँ। ये कहानी एक ऐसे व्यक्ति की है जो बहुत गरीब तबके का व्यक्ति है, जिसका नाम है वंशीधर, मुंशी वंशीधर इनका नाम है। और ये कहना चाहिए कि दृढ़ निश्चयी, कर्तव्यपरायण और अपने आप में कहना चाहिए कि आत्मसंतुष्ट रहने वाला व्यक्तित्व था। ये कहानी उसी व्यक्ति पर आधारित है। मुंशी प्रेमचंद ने इसी के इर्द गिर्द पूरी कहानी की रचना की है। गरीब परिवार में जन्मा मुंशी वंशीधर। पढ़ने लिखने में बहुत कहना चाहिए कि माहिर थे। इसीलिए पिता एक छोटे से कहना चाहिए कि कर्मचारी के रूप में कार्य करते थे। उनका कथन था अपने पुत्र को लेकर कि।